हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हैं? ठीक है, उम्मीद करती हूँ ठीक ही होंगे और ठीक होना ही चाहिए। और आज हनुमान जयंती है, आप सबके लिए जय सिया राम। और आप सबसे एक चीज़ बोलना चाहूँगी कि मेरे जीवन में तो दुख आ ही चुके हैं, पहाड़ टूट ही गया है दुख का, तो वो तो मैं आप लोगों की और सबसे पहले भगवान की आ, मतलब हिम्मत से रह रही हूँ और सब उनकी ही मेहरबानी है और आप लोगों की बस। लेकिन अब मैंने तो फैसला कर लिया है कि उस आदमी के साथ अब कभी जीवन में मैं नहीं रहूँगी और नहीं, और पहली बात कोई भी औरत नहीं रहना चाहिए ऐसे आदमी के साथ में जो मतलब मारपीट से ही नहीं है, लेकिन जो हर चीज़ है। एक मैं बताना चाहूँगी एक हर मतलब लेडीज़ के लिए, हर लड़की के लिए कि जो आजकल जो अत्याचार सह रही हैं ना लड़कियाँ, ये जुल्म सबसे बड़ा जुर्म है। तो ये सहना भी एक बहुत बड़ा जुर्म है, इसलिए सहना बिल्कुल भी नहीं। क्योंकि आजकल लड़कियाँ जो सह रही हैं ना, वो मैं खुद से जान सकती हूँ। मैं किसी के लिए गलत मतलब वो नहीं दे रही हूँ, लेकिन हाँ जो मुझ पे बीती है मैं वो बता रही हूँ। आज मैं कितने सालों से अपने ऊपर मतलब एक बोझ सह रही, मतलब बर्दाश्त कर रही हूँ, झेल रही हूँ, ये मैं जानती हूँ या ऊपर वाला जानता है, वरना कोई नहीं जानता। तो इसलिए मैं सभी से बोलना चाहूँगी कि आजकल लड़कियों से बस इतनी मतलब मैं सबसे बोलना चाहूँगी कि पढ़ाई लिखाई करके बस अपने पैरों पर खड़े होकर तब शादी करें, जब वो खुद पैरों पर खड़ी हो जाएं, खुद जॉब करें, तो ससुराल जाएं तो कोई उनको दबा ना सके, कोई उनसे बोल ना सके कि नहीं ये जॉब नहीं, मतलब ये मैं नहीं दूंगा, मैं नहीं दूंगा तो ये ऐसा नहीं करूँगा तो वैसा नहीं, तो मेरा खा रही है तो मैं तुझे खिला रहा हूँ तो ऐसा कर रहा हूँ, नहीं, ये सब नहीं। बस आजकल मैं यही बोलना चाहूँगी लड़कियों से, बहनों से, मेरी से, सभी को यही शिक्षा देना चाहूँगी कि पढ़ने लिखने के बाद ही शादी करें, जॉब करने के बाद ही शादी करें। मेरा कहने का मतलब है कि पढ़ाई लिखाई के बाद, जॉब करने के बाद, खुद के पैरों पर खड़े होने के बाद ही शादी करें, जब तक नहीं, क्योंकि जब तक लड़की पैरों पर खड़ी नहीं होगी तब तक कैसे चलेगा? आप ही बताइए। ऐसे जुर्म थोड़ी अब सहते जाएंगे, लड़कियां कब तक बर्दाश्त करेंगी, कब तक? इसीलिए अपने पैरों पर खड़े होने के बाद ही शादी करें। बस इतनी ही रिक्वेस्ट है मेरी हर बहन से, मेरी हर बिटिया से और मेरी हर एक देश की बहन से यही रिक्वेस्ट है कि पढ़ाई लिखाई करके और अपने पैरों पर खड़े होकर ही शादी करें, सोच समझ के।